माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 11 अगस्त 2023 को जो जजमेंट दिया गया, उस जजमेंट के किसी पॉइंट को लेकर के पिछले वीडियो में आप लोग के लगातार कमेंट के माध्यम से प्रश्न आ रहे हैं और उस कमेंट पर बहुत सारे रिप्लाईज बीएड कैंडिडेट की तरफ से और डीएलएड कैंडिडेट की तरफ से आ रहे हैं, जहां पर डीएलएड कैंडिडेट और बीएड कैंडिडेट आपस में ही अपशब्दों का प्रयोग कर रहे हैं। साथ ही साथ किसी एक शिक्षक जो कि यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर पढ़ाते हैं उनके लिए भी अपशब्दों का प्रयोग किया जा रहा है। ये बहुत निंदनीय है। अगर इस प्रकार का अपशब्द प्रयोग किया जा रहा है तो निश्चित तौर पर यह शिक्षा के गिरते स्तर को ही दिखाता है। अगर कोई शिक्षक एक्स वाई जेड जो भी यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर या फिर किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अगर कोई सूचना दे रहे हैं, अगर आप उससे सहमत नहीं है तो आप इग्नोर कर सकते हैं। इस वजह से मैंने इनके कमेंट को डिलीट किया है। साथ ही साथ सही सूचना आप तक पहुंचनी चाहिए ताकि आप कहीं मिसगाइड होकर के उस डायरेक्शन में तो नहीं जा रहे हैं जिसमें आपका भविष्य ही अंधकार में चला जा रहा है। अंत तक जरूर जुड़े रहेगा। मैं ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपको सचेत करने के लिए और सिर्फ आपको आपके इंफॉर्मेशन को इन्हेंस करने के लिए बना रहा हूं, ताकि जो चीज़ें मिसगाइड करते हुए आपको बताई जा रही हैं उसमें बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। साथ ही साथ जो विकल्प बीएड के पास है उससे भी उनको अवगत नहीं कराया जा रहा है। अगर आपको लग रहा है कि वो आपकी लड़ाई लड़ रहे हैं तो ऐसा नहीं है। आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, आपको सभी चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। कमेंट में जो लिखा गया था वो ये दावा किया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट को इस बात की जानकारी नहीं थी कि जो डीएलएड वाले कैंडिडेट हैं वो 6 से 8 में भी टीचर बनते हैं, और अगर उन्हें ये पता रहता तो बीएड अभ्यर्थी कभी भी प्राथमिक से बाहर नहीं होता। क्या ये बात सच है? ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के 11 अगस्त का जजमेंट अगर आप देखेंगे तो उसके पेज नंबर 19 पर यह पैरा जो कि अंतिम है, आप ध्यान से पढ़िए, बहुत महत्वपूर्ण है। सुप्रीम कोर्ट लिखती है कि एनसीटी रेगुलेशन 2009 के तहत जो यहाँ पर प्रियम्बल मेंशन किया गया है एनसीटी रेगुलेशन 2009 में, वो क्या कहता है ध्यान से समझिए। ये सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि जो डिप्लोमा है इन एलिमेंट्री एजुकेशन, यानी कि जो डीएलएड कोर्स है, वो कोर्स एक दो साल का प्रोफेशनल प्रोग्राम है टीचर एजुकेशन के लिए। और इस डीएलएड कोर्स का एम क्या है, तो इन्होंने अपने 20वें नंबर पेज पर मेंशन किया है। देखिए, डीएलएड कोर्स का एम यह है to prepare teacher for elementary stage of education that is class one to eight. Supreme court ने प्रियम्बल को मेंशन करते हुए कहा है कि डीएलएड कोर्स का एम ही ये है कि टीचर तैयार किया जाए जो कि 1 से लेकर के 8 तक के शिक्षक हों और जो 1 से 8 तक के बच्चों को पढ़ाने के लिए पात्र हों। अब जब सुप्रीम कोर्ट खुद अपने कोर्ट जजमेंट में लिखी है तो फिर आप कैसे कह सकते हैं कि सुप्रीम कोर्ट को ये सूचना नहीं थी कि 6 से 8 में भी डीएलएड अभ्यर्थी जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने साफ शब्दों में अपने कोर्ट ऑर्डर में ये बातें मेंशन की हैं। तो जो भी दावा किया जा रहा है वो पूरी तरीके से बेबुनियाद है। अब ये भी दावा किया जा रहा है कि जब प्राइमरी वाले अभ्यर्थी अपर प्राइमरी में चले जाते हैं प्रमोशन पा करके, या फिर उनका रिक्रूटमेंट हो जाता है जो कि बीएड अभ्यर्थियों का हक है, तो यहां पर भी आपको गलत सूचना दी जा रही है। एनसीटी का 23 अगस्त 2010 का जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, उस नोटिफिकेशन के हिसाब से जो आरटी एक्ट 2009 आया था, जो कि 1 अप्रैल 2010 से लागू हुआ, और उसी आरटी एक्ट के आधार पर एमएचआरडी मिनिस्ट्री के द्वारा national council for teacher education को एलिजिबिलिटी तय करने के लिए कहा जाता है। तो एनसीटी ये कहती है कि इनका जो प्रियम्बल था जो कि 2009 में आया था, उसमें एक से आठ के लिए डीएलएड अभ्यर्थी पात्र हैं। लेकिन चूंकि डीएलएड दो प्रकार से होता है, कई राज्यों में आप देखेंगे, जैसे बिहार ले लीजिए, हरियाणा ले लीजिए, बहुत सारे 90 परसेंट राज्यों में यही है कि अगर आप डीएलएड कोर्स करना चाहते हैं तो इंटरमीडिएट के बाद आप डीएलएड में एडमिशन ले सकते हैं। और कुछ एकाध राज्य हैं, जैसे उत्तर प्रदेश ले लीजिए, वहां पर ग्रेजुएशन के बाद डीएलएड में एडमिशन मिलता है। आप एनसीटी का गाइडलाइन देखेंगे तो अपर प्राइमरी में सिर्फ और सिर्फ वही डीएलएड कैंडिडेट अपीयर हो सकते हैं जो कि ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड है। इंटर के बाद जो डीएलएड किया हुआ है वो पात्र नहीं होगा। इंटर के बाद अगर उसने डीएलएड किया, फिर अगर बाद में जाकर के ग्रेजुएशन कर लिया, तब वो अपर प्राइमरी के लिए पात्र होगा। तो जो सूचना दी जा रही है वो भ्रामक है। डीएलएड सभी पात्र नहीं होते हैं, सिर्फ और सिर्फ जो ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड होते हैं वही अपर प्राइमरी में पात्र होते हैं। दूसरा, अभ्यर्थियों को इस प्रकार से भ्रमित किया जा रहा है कि ये प्रमोशन पाकर के चले जाते हैं। देखिए यहां पर भी आपको मिसगाइड किया जा रहा है। ऑनरेबल इलाहाबाद हाईकोर्ट का जजमेंट है कि प्रमोशन पाने के लिए वही अभ्यर्थी हकदार होगा प्राइमरी से अपर प्राइमरी में, जो कि अपर प्राइमरी की सारी शर्तों को फुलफिल करता है। अब सारी शर्तों में आपका जो अपर प्राइमरी में एलिजिबिलिटी है कि ग्रेजुएशन प्लस डीएलएड होना चाहिए, वो भी होता है। और अगर कोई प्राइमरी का टीचर अपर प्राइमरी का टेट क्वालिफाई नहीं है तो भी वो प्रमोशन पाने के लिए हकदार नहीं होता है। तो प्रमोशन तभी संभव है जब आप अपर प्राइमरी के सभी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं। प्रियम्बल ये कहता है कि अपर प्राइमरी और प्राइमरी दोनों में डीएलएड अभ्यर्थी एलिजिबल होते हैं, लेकिन वही डीएलएड अभ्यर्थी जो कि ग्रेजुएशन के साथ डीएलएड किए हुए हैं। तो जो भी आपको सूचना दी जा रही है कि सुप्रीम कोर्ट को नहीं सूचना दी गई, वो गलत है। सुप्रीम कोर्ट ने कोर्ट ऑर्डर में ये बातें मेंशन की गई हैं। अब देखिए किस प्रकार से बीएड कैंडिडेट को मिसगाइड किया जाता है। देखिए इसी सुप्रीम कोर्ट के पेज नंबर 20 पर जब आप जब आगे जाएंगे तो बीएड के बारे में यहां पर मेंशन किया गया। देखिए यहां पर देखिए, the same regulation in its appendix four describe BEd as follows, यानी कि बीएड के लिए प्रियम्बल में क्या मेंशन किया गया, ध्यान से पढ़िएगा। देखिए, the BEd of education, the bachelor of education programme generally known as BEd is professional course that prepares teachers for upper primary. ध्यान से देखिए, अपर प्राइमरी यानी 6 से 8 की भर्ती हो गई, और मिडिल लेवल, मिडिल लेवल जैसे बिहार में इसको मिडिल लेवल के नाम से जाना जाता है, ठीक है। देखिए 6 से 8 यहाँ पर मेंशन किया गया है। साथ ही साथ सेकेंडरी लेवल यानी 9 से 10 वाली वैकेंसी, और सीनियर सेकेंडरी लेवल यानी कि 11 और 12 की भर्ती, ये जो यहाँ पर सेकेंडरी लेवल है, बिहार में इसको माध्यमिक स्तर बोलते हैं, और अन्य राज्यों में जैसे उत्तर प्रदेश में टीजीटी के नाम से जाना जाता है। और जो सीनियर सेकेंडरी लेवल है, बिहार में इसे उच्च माध्यमिक बोला जाता है, और अन्य राज्यों में जैसे उत्तर प्रदेश में इसे पीजीटी के नाम से जाना जाता है। तो जो बीएड कोर्स डिजाइन किया गया है वो 6 से 8 अपर प्राइमरी, जिसे मिडिल के नाम से भी जाना जाता है, और टीजीटी, पीजीटी, टीजीटी और पीजीटी के लिए डिजाइन किया गया है। इसमें पीजीटी में डीएलएड वाले अभ्यर्थी एलिजिबल नहीं होते हैं। अब उत्तर प्रदेश की पीजीटी भर्ती को लेकर के किस प्रकार से आपको गलत सूचना दी जाती है, चाहे मीडिया में या फिर अभ्यर्थियों को, इसके बारे में बात कर लेते हैं।
आपके मन में अब प्रश्न आएगा कि जब बीएड के प्रियम्बल में एनसीटी की गाइडलाइन में मेंशन किया गया है कि बीएड ही केवल पीजीटी के लिए पात्र होगा, तो फिर उत्तर प्रदेश में जो पीजी केवल किए होते हैं या फिर जो डीएलएड और पीजी होते हैं उनको क्यों मौका दिया जाता है? देखिए, ये भी सूचना आधी अधूरी आपको दी जाती है। अगर आप देखेंगे उत्तर प्रदेश में जो पिछली भर्ती के लिए नोटिफिकेशन निकाला गया था पीजीटी का, वो आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। यहाँ पर देखिए, हिंदी विषय के लिए यहाँ पर वरीय मान और अधिमानी अर्हता लिखा गया है और इसमें बीएड लिखा गया है। तीन कैंडिडेट हैं मान लीजिए, पहला कैंडिडेट जो कि केवल पीजी किया हुआ है, दूसरा कैंडिडेट जो कि पीजी प्लस डीएलएड किया हुआ है और तीसरा कैंडिडेट पीजी प्लस बीएड किया हुआ है। अगर तीनों के नंबर सेम है तो चयन किसका होगा? चयन सिर्फ और सिर्फ इस अभ्यर्थी का होगा उत्तर प्रदेश में जो कि पीजी और डीएलएड किया हुआ है। इसका चयन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि बीएड को यहां पर वरीयता देने की बात की जा रही है और जो उत्तर प्रदेश में आ, ये बातें कही जा रही हैं वो आधी अधूरी आपको बताई जाती हैं, आपको गलत डायरेक्शन में ले जाया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद से वहां पर आपके लिए रास्ते बंद हैं, तो जो आपके पास विकल्प है उन विकल्पों पर अगर आप काम करेंगे तो आपके लिए बेहतर रास्ते और ज़्यादा खुलेंगे। जैसे कि देखिए, आप उत्तर प्रदेश राज्य सरकार अभी भी अपने नोटिफिकेशन में इन सभी चीज़ों को अपडेट नहीं करती है। इसका पूरा बैकग्राउंड समझिए। उत्तर प्रदेश में जब पहले के समय में पीजीटी की वैकेंसी जाती थी तो उस समय ऐसे अभ्यर्थी नहीं मिल पाते थे जो कि पीजी भी कोर्स किए हों और बीएड भी कोर्स किए हों, इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा रिलैक्स डाउन किया गया एलिजिबिलिटी को एनसीटी की मदद से कि हमारे पास इस प्रकार के कैंडिडेट नहीं मिल पा रहे हैं जो कि पीजी और बीएड दोनों कोर्स किए हुए हैं, इसलिए थोड़ा सा रिलैक्स करके आ, ऐसा किया जाए कि केवल पीजी मांगा जाए, केवल पीजी मांगा जाए और जब अभ्यर्थी चयनित हो जाएगा तो फिर उसको बीएड कोर्स करा दिया जाएगा चयन करने के बाद से। ये उस समय परिस्थितियां थी जब बीएड कैंडिडेट और पीजी और बीएड एक साथ कैंडिडेट नहीं मिल पाते थे उत्तर प्रदेश में। लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार, आप देखेंगे कि बहुत सालों से ये प्रक्रिया को फॉलो करती आ रही है। आज उत्तर प्रदेश में ऐसे कैंडिडेट जो कि पीजी और बीएड दोनों किए हुए हैं उनकी संख्या लाखों में है। बावजूद इसके अपने नोटिफिकेशन में ये संशोधन नहीं करती है और बीएड कैंडिडेट इसको लेकर के कोई भी राज्य सरकार को इसके संबंध में ज्ञापन नहीं देते हैं। तो ये सिर्फ और सिर्फ आपको भ्रमित करके इन सभी चीज़ों को बताया जा रहा है, क्योंकि ये आपका अधिकार है, बीएड कैंडिडेट का अधिकार है एनसीटी की गाइडलाइन के अनुसार। जो परिस्थितियां पहले थी उसके हिसाब से जो हो चुका वो हो चुका, लेकिन अब जो वैकेंसी जा रही है उसमें सिर्फ और सिर्फ बीएड का अधिकार है, उसमें normal PG candidate, normal PG plus DElEd candidate हो ही नहीं सकता। आप जैसे बिहार की वैकेंसी देख लीजिए, जो उच्च माध्यमिक की वैकेंसी है जिसे अन्य राज्यों में पीजीटी के नाम से जाना जाता है, उसमें कहाँ पीजी केवल मांगा गया, उसमें कहाँ पीजी प्लस डीएलएड मांगा गया, उसमें सिर्फ और सिर्फ पीजी प्लस बीएड मांगा गया है, क्योंकि ये एनसीटी की गाइडलाइन कहती है। एनसीटी की गाइडलाइन को अगर उत्तर प्रदेश राज्य सरकार सही से फॉलो करे और अगर उनको बताया जाए कि इस प्रकार की गाइडलाइन है, अब उत्तर प्रदेश में बीएड और पीजी के अभ्यर्थियों की संख्या पर्याप्त है, तो फिर आप अन्य अभ्यर्थियों को क्यों मौका दे रहे हैं? ये सही डायरेक्शन होगा बीएड अभ्यर्थियों को एक्शन लेने के लिए। लेकिन आप उस चीज़ों में पड़े हुए हैं जो कि प्रैक्टिकली अब पॉसिबल ही नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ गलत सूचना दी जा रही है। आप किसी भी राज्य की पीजीटी की वैकेंसी उठा करके देखेंगे, वहां पर नॉर्मल पीजी और नॉर्मल पीजी प्लस डीएलएड को मौका नहीं मिलता है। ये सिर्फ गलत सूचना आपको दी जा रही है। पीजी प्लस बीएड ही केवल पीजीटी में पात्र होगा एनसीटी की गाइडलाइन के अनुसार, और जहां पर पहले मौका मिल चुका है वहां पर कैंडिडेट नहीं मिल रहे थे, इस वजह से राज्य सरकार ने थोड़ा सा लोअर डाउन किया था। अब चूंकि पर्याप्त संख्या हो चुकी है तो आप राज्य सरकार को जाकर के अवगत करा सकते हैं कि एनसीटी की गाइडलाइन इस प्रकार से है, और हमारे यहाँ जब पर्याप्त संख्या है तो फिर आप नॉर्मल पीजी को या फिर पीजी प्लस डीएलएड को मौका क्यों दे रहे हैं? ये एलिजिबिलिटी को लोअर डाउन करने का मामला उत्तर प्रदेश में सिर्फ पीजीटी में नहीं है। आपने देखा होगा कि बहत्तर हज़ार आठ सौ पच्चीस जो कि प्राइमरी स्तर की भर्ती थी 2012 की, उसमें बीएड अभ्यर्थी को मौका दिया गया था, जबकि एनसीटी की गाइडलाइन के अनुसार बीएड अभ्यर्थी पात्र नहीं थे प्राथमिक में। ये मौका इसी वजह से दिया गया था कि, कि उस समय डीएलएड अभ्यर्थियों की पर्याप्त संख्या नहीं थी और इसलिए लोअर डाउन किया गया था। और इसी प्रकार से पीजीटी में भी जब पर्याप्त संख्या नहीं मिलती थी पीजी प्लस बीएड अभ्यर्थी, तब जाकर के मौका दिया जाता था केवल पीजी या फिर पीजी प्लस डीएलएड अभ्यर्थियों को। अब चूंकि वहां पर पर्याप्त संख्या मिल गई तो प्राइमरी से हटा दिया गया 2012 के वैकेंसी के बाद से, और पीजीटी वाली वैकेंसी में कभी भी बीएड अभ्यर्थियों ने राज्य सरकार को अवगत कराया ही नहीं कि इस प्रकार की गाइडलाइन है, और राज्य सरकार भी बिल्कुल आंख बंद करके नोटिफिकेशन जारी कर देती है बिना एनसीटी की गाइडलाइन को फॉलो करते हुए। इसके अलावा 2013 से उत्तर प्रदेश में परिषदीय उच्च प्राथमिक की कोई भी वैकेंसी आई ही नहीं है। अब आप सोच लीजिए, 10 साल हो चुके हैं, 10 साल में अपर प्राइमरी में कितने टीचर रिटायर हुए होंगे। प्रमोशन की जहां तक बात है तो पिछले कई सालों से उत्तर प्रदेश में प्रमोशन भी नहीं हुआ है। आप मान करके चलिए 10-12 साल से प्रमोशन ही रुका हुआ है। तो आखिर ये वैकेंसी जा कहाँ रही है अपर प्राइमरी की? अगर आप एक बीएड कैंडिडेट हैं तो आप राज्य सरकार से मांग कर सकते हैं कि जब हमारे लिए प्राइमरी के रास्ते बंद कर दिए गए हैं तो जो हमारे पास विकल्प है एटलीस्ट उसमें तो वैकेंसी दीजिए। अपर प्राइमरी जो कि आपका अधिकार है, हजारों की संख्या में वहां पर पद खाली है, उसको लेकर के कभी भी आपको प्रेरित नहीं किया जाता है कि इसकी मांग करिए। सिर्फ वो चीजें बताई जा रही हैं जो कि अब प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आने के बाद से वो चीजें अब चूंकि रास्ते बंद हो गए हैं तो उस पर सर पीटने से अच्छा यह है कि जो आपके पास विकल्प है और जिसको लेकर के राज्य सरकार गलत डायरेक्शन में बढ़ रही है, एटलीस्ट आप उनको अवगत तो कराइए कि इस एनसीटी का इस प्रकार से गाइडलाइन है, आप 10% से ज़्यादा सीटों को वैकेंट नहीं रख सकते। अपर प्राइमरी में पिछले 10 साल से कोई वैकेंसी नहीं आई है, लगातार टीचर वहां से रिटायर हो रहे हैं, प्रमोशन नहीं हो रहे हैं, तो आखिर ये पद जा कहाँ रहे हैं? ये पद बीएड के लिए हैं, आप पीजीटी वाला, और जो अपर प्राइमरी वाला है उसमें जो डीएलएड जो एलिजिबल होगा वही केवल जाएगा, ऐसा नहीं कि सभी डीएलएड अभ्यर्थी जाएंगे। तो जो पद आपके पास है उसको छोड़ करके उन चीज़ों के लिए आपको भटकाया जा रहा है जो कि सुप्रीम कोर्ट ने रास्ते बंद कर दिए हैं। अब मैं समझता हूं कि आपके सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।